प्रतिष्ठित कंपनियों के नाम का गलत इस्तेमाल करके, उनके ब्रांड का फर्जी तरीके से इस्तेमाल करके अपना सामान बेचने के गोरखधंधे पर एक बार फिर से बड़ी कार्रवाई हुई है। दुनिया की प्रतिष्ठित भारतीय कंपनियों में से एक हॉकिन्स कंपनी, जो कि लगभग 60 साल पुरानी कंपनी है और कुकर और कुकवेयर बनाने के लिए मशहूर है। इस कंपनी ने अपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज को दुनिया के कई देशों में सुरक्षित कर रखा है, जिसमें bangladesh भी शामिल है। इसके बावजूद bangladesh में इस कंपनी के नाम और ब्रांड का इस्तेमाल करके फर्जी तरीके से दूसरी कंपनियां कूकर बेच रही थी। हॉकिन्स ने इस गोरखधंधे पर लगाम लगाने के लिए लेनर्ड कोरपोरेट सोल्यूशन्स प्राइवेट लिमिटेड को चुना, ताकि ऐसे गलत काम करने वाली कंपनियों पर कानूनी तरीके से कड़ी कार्रवाई हो सके। bangladesh में फर्जी कूकर हॉकिन्स से मिलते जुलते नाम से बेचे जा रहे थे, जिस पर लेनर्ड कोरपोरेट सोल्यूशन्स ने काम करना शुरू किया। लेनर्ड कोरपोरेट सोल्यूशन्स भारत की एक प्रतिष्ठित फर्म है जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, टैक्सेशन और कंपनी लॉज के लिए काम करती है। bangladesh में हॉकिन्स के नाम पर फर्जी कूकर के फ्रॉड को उजागर करने के लिए लेनर्ड पिछले छह महीनों से bangladesh में काम कर रही थी और हॉकिन्स कंपनी का नाम का गलत इस्तेमाल करके हो रहे फर्जीवाड़े को ट्रैक कर रही थी और उस पर रेड करने की तैयारी भी कर रही थी। इसके लिए लेनर्ड के legal advisers Rohit Sidhpura, advocate Manisha Sidhpura और डॉक्टर परेश दवे bangladesh के एनबी एसोसिएट्स के नबेंदु भट्टाचार्य के साथ लगातार काम कर रहे थे। bangladesh में हर साल जनवरी 1 से 31 तक ढाका अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड फेयर का आयोजन वहां की सरकार के सौजन्य से किया जाता है, जो कि इस साल भी किया जा रहा है। इस ट्रेड फेयर में बहुत कंट्रीज से एग्जीबिटर्स आए हुए हैं और इसमें लगभग 35 मिलियन अमेरिकी डॉलर का बिजनेस होता है। लेनर्ड कंपनी के टीम के सदस्य रोहित सिद्धपुरा और नबेंदु भट्टाचार्य जब ढाका अंतर्राष्ट्रीय ट्रेड फेयर 2020 में जांच करने पहुंचे तो पता चला कि हॉकिन्स के नाम का फर्जी इस्तेमाल करके इस ट्रेड फेयर में भी ये कूकर बेचे जा रहे थे। इस पर कार्रवाई करते हुए जनवरी 28, 2020 को लेनर्ड की टीम ने bangladesh के राष्ट्रीय उपभोक्ता संरक्षण विभाग के डिप्टी डायरेक्टर उनके साथ मिलकर इस गोरख धंधे पर रेड मारी और ढाका इंटरनेशनल फेयर में कई स्टॉल्स पर रेड करने का काम किया।
लेनर्ड के लीगल एडवाइजर रोहित सिद्धपुरा ने इस काम के लिए bangladesh सरकार को इस कार्यवाही के लिए धन्यवाद दिया। लेनर्ड के एडवोकेट मनीषा रोहित सिद्धपुरा ने बताया कि इस कार्यवाही के बाद भी उन कंपनियों पर और कानूनी कार्यवाही की जाएगी और उसके बनाए सामान भी जब्त किए जाएंगे जो bangladesh में हॉकिन्स के नाम का फर्जी तरीके से उपयोग करके काम कर रही थी। डॉक्टर परेश दवे ने बताया कि ये केस दिखाता है कि जो भी कंपनियां दूसरे देशों में काम कर रही हैं उन्हें अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की सुरक्षा के लिए किस तरह से उचित कदम उठाने चाहिए और भारतीय कंपनियों को भी अपनी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की सुरक्षा के लिए लेनर्ड जैसी प्रोफेशनल कंपनियों से काम कराना चाहिए।